Here is the explanation of the chapter name When Hitler stole pink rabbit. जब Hitler ने pink rabbit चुरा लिया। अगर हिंदी में इसका मीनिंग देखा जाए तो यही होता है, बट इस चैप्टर के नेम के पीछे एक लंबी सी कहानी है। यहाँ पर उसकी शॉर्ट समरी यहाँ पर हमें दी हुई है। Kars were Jews and Hitler did not like Jews. जो कैर्स थे वो ज्यूज़ थे, यहूदी जो धर्म है, यहूदी जो जाति थी वो उस जाति के थे, और Hitler जो था वो ज्यूज़ को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था। जुडिथ्स के जो फादर थे वो राइटर थे और वो Hitler को ओपनली क्रिटिसाइज़ करते थे। जब से Hitler पावर में आया था वो उनकी कमियाँ, उनकी गलतियाँ, उनकी बुराइयों को ओपनली पब्लिक के सामने बताते थे। Hitler एक बहुत ही क्रूर इंसान माना जाता है। His friends warned him, उनके फ्रेंड्स ने उन्हें कई बार वार्निंग भी दी कि अगर तुम इसी तरीके से क्रिटिसाइज़ करते रहे तो तुम्हें पकड़ लिया जाएगा और बहुत ही बुरी तरीके से टॉर्चर कर दिया जाएगा। तब वो निक-, अ, पह-, वहाँ से भागते हैं, बहुत ही कम टाइम में फ्रांस जाते हैं, फ्रांस से इंग्लैंड भागते हैं। जुडिथ फैमिली हैड टू, उनकी जो फैमिली थी उन्हें पहले जर्मनी में ही रहना पड़ा ये देखने के लिए कि क्या Hitler पावर में आते हैं या नहीं आते हैं। धीरे धीरे करके ये चीज़ क्लियर हो गई और Hitler पावर में आ जाते हैं, जिसके बाद उनकी फैमिली को बहुत जल्दबाजी में वहाँ से भागना पड़ता है। उनकी जो बेटी थी एना, छोटी सी बेटी जो थी, उसका pink rabbit वहीं छूट जाता है और वो सालों तक, बहुत सालों तक ये मानती रहती है कि Hitler ने उसका pink rabbit चुरा लिया। That's why name of this chapter is when Hitler stole pink rabbit. Chapter की शुरुआत कुछ इस तरीके से होती है कि मॉर्निंग का टाइम है और स्कूल का टाइम है, बच्चे वहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, ब्रेकफास्ट का टाइम चल रहा है। जो किचन से उनकी जो मेड है वो ब्रेकफास्ट बनाकर ला रही हैं और बच्चे ब्रेकफास्ट कर रहे हैं और वो आपस में डिस्कस कर रहे हैं कि क्या आज हम स्कूल नहीं जाने वाले हैं, हम इतना लेट क्यों कर रहे हैं। तब उनकी मदर आती हैं और बताती हैं कि आपके फादर जो हैं उन्हें कल रात एक फ़ोन आया था कि उनकी जान को ख़तरा है तो उन्हें इस देश को छोड़कर भाग जाना चाहिए और वो फटाफट से निकल जाते हैं। तो मैं नहीं चाहती कि ये सारी बात आप किसी को भी बताएँ। तो उनकी मदर जो थी वो इतनी प्रॉब्लम, प्रॉब्लम की सिचुएशन क्या थी कि जो फादर थे उन्हें देश छोड़कर जाना पड़ा था क्योंकि उनके किसी, अ, मतलब जिससे उनके अच्छे संबंध होंगे ऐसे पर्सन ने उन्हें कॉल किया था कि आपकी जान को ख़तरा है, आप बहुत ही जल्द, जल्दी से जल्दी इस देश को छोड़कर भाग जाइए क्योंकि पुलिस ने अगर आपको पकड़ लिया तो वो आपको बहुत ही बुरी तरीके से टॉर्चर करेंगे। एना एंड मैक्स ये दोनों बच्चे हैं जिन्हें समझाया जा रहा है, इनकी मदर इन्हें समझा रही हैं कि फिर बच्चे पूछते हैं कि वो ऐसे क्यों गए, क्या हुआ। तब वो कहती हैं कि इलेक्शन का टाइम है और अगर Hitler इलेक्शन जीत जाता है तो वो हमें छोड़ेंगे नहीं क्योंकि हम ज्यूज़ हैं, वो हमें मार देंगे और साथ ही साथ आपके फादर जो हैं वो ओपनली क्रिटिसाइज़ करते हैं तो हमारा बचना तो पॉसिबल ही नहीं है।
तो हमें कुछ दिन रहकर यहाँ इंतज़ार करना है कि Hitler पावर में आता है या नहीं आता है। अगर Hitler पावर में आ जाएगा तब हमें भी ये देश छोड़कर जाना पड़ेगा। तब उनकी बेटी एक्साइटेड होकर पूछती है कि मम्मा क्या हम स्विट्ज़रलैंड जाएंगे? तो वहाँ पर उनकी मदर बताती हैं, उनके फादर जो गए हैं वो प्रैग गए हैं, जग, वो जगह जर्मनी छोड़कर प्रैग गए हैं। तो उनके बच्चे पूछते हैं कि क्या हम प्रैग जाएंगे? तब उनकी मदर कहती हैं कि नहीं, शायद हम स्विट्ज़रलैंड में शिफ्ट हो जाएंगे क्योंकि वहाँ की जो लैंग्वेज है वो हमारे यहाँ की लैंग्वेज से सिमिलर है, तो हमें आसानी होगी। फिर यहाँ ये सब डिस्कशन चलता है, ये बात वो बच्चों को समझाते हैं और उनकी मदर बच्चों को ये भी समझाती हैं कि कोई अगर आपसे पूछे कि आपके फादर कहाँ हैं तो आपको कहना है कि उन्हें फ्लू हो गया है, इस वजह से वो घर पर रेस्ट कर रहे हैं। आप किसी को भी ये नहीं बताएंगे कि वो यहाँ से जा चुके हैं। ये सारी बातें वो रिलैक्स्ड मोड में अपने बच्चों को समझा देती हैं, जबकि रियलिटी ये है कि उनकी फैमिली पर भी बहुत ज़्यादा खतरा है, क्योंकि उनके फादर पर ख़तरा है तो उनकी फैमिली पर भी ख़तरा है। लेकिन बच्चे परेशान ना हो जाएं इस वजह से उनकी मदर बहुत ही आराम से बच्चों को ये सारी चीज़ें समझा देती हैं और फिर बच्चे स्कूल वहाँ से चले जाते हैं। स्कूल में जाकर बच्चे इतने छोटे हैं कि वो अपने ही कामों में लग जाते हैं, वो भूल ही जाते हैं कि ये सारी चीज़ें क्या चल रही थी, कि पापा प्रैग में हैं, मम्मी ने हमें क्या समझाया था, ये सारी चीज़ें वो सब लोग भूल ही जाते हैं। Then Hempy bundle them, जो हैम्पी उनकी मेड हैं वो दोनों को स्कूल के लिए तैयार करती हैं और भेजती हैं। एना वरीड रहती है कि अगर किसी ने हमसे पूछा कि हम स्कूल के लिए लेट क्यों हो गए हैं तो मैक्स कहता है कि कह देना कि मम्मा देर तक सोती रहीं जिस वजह से हम लेट हो गए, जो कि एक सच्चाई भी है। This chapter is an extract from When Hitler Stole Pink Rabbit. ये कंप्लीट स्टोरी से एक छोटा सा एक्सट्रैक्ट यहाँ आपको गिवन है। First question, Papa think that Nazis might cause some bother if they knew that he had gone. Nazis जो है वो Hitler की पार्टी का नेम है। पापा को लगता था कि अगर नाजिस को पता चल गया कि मैं यहाँ नहीं हूँ तो वो हमें परेशान करेंगे। तो ये सारी बातें उनकी मदर जो है वो एना और मैक्स को बता रही हैं। प्रिकॉशंस क्या लेनी है कि किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए कि इनके फादर घर पर नहीं हैं। नाजिस उन्हें बॉदर क्यों करेंगे, परेशान क्यों करेंगे? क्योंकि ये नाजिस जो हैं वो Hitler की पार्टी के हैं, Hitler ज्यूज़ से चिढ़ते हैं, ये लोग ज्यूज़ हैं तो वो उन्हें परेशान कर सकते हैं। एना एंड मैक्स के फादर को और जर्मनी क्यों छोड़ना पड़ा? क्योंकि उनके एक फ्रेंड ने उन्हें इन्फॉर्म किया कि उनकी जान को खतरा है, उन्हें पकड़ा जा सकता है, इस वजह से उन्हें जर्मनी छोड़कर जाना पड़ा। Hitler is known in the history for the torture और and killing of million of Jews. Hitler को हिस्ट्री में इसलिए जाना जाता है क्योंकि उसने बहुत सारे ज्यूज़ को टॉर्चर किया और उनकी जान ली। Do you think family was lucky? तो क्या आपको लगता है कि ये फैमिली लकी थी? तो यस ऑफ कोर्स ये फैमिली लकी थी। ये सही समय रहते जर्मनी से भाग गए और इन सब की जान बच गई। और इनने जो स्टोरीज़ लिखी, ये जो रियलिटी लिखी है, इसकी वजह से ही हमें पता चला कि लोगों ने क्या-क्या प्रॉब्लम फेस की है।
Why did Anna feel that they would not be tolerated? Anna को ऐसा क्यों लगता था कि अगर नाजिस को पता चल गया तो वो उन्हें टॉलरेट नहीं करेंगे? तो जो नाजिस थे वो ज्यूज़ से चिढ़ते थे और उनका काम ही ये था कि ज्यूज़ को परेशान करना, टॉर्चर करना। तो इसलिए एना को लगता था कि वो उन्हें नहीं छोड़ेंगे और ख़ासकर से जब उन्हें पता चल जाए कि इनके फादर इनके घर पर नहीं हैं। मदर ने एना और मैक्स को फादर के जाने का एक सीक्रेट रखने को क्यों कहा? इसलिए कहा क्योंकि अगर नाजिस को पता चल गया कि इनके फादर घर पर नहीं है तो वो उनकी फैमिली को भी ट्रबल कर सकते हैं, उन्हें भी परेशान कर सकते हैं। उनकी मदर ने बहुत ही आराम से सिंपली और कामली इतनी बड़ी मुसीबत को कैसे बता दिया? तो इसका रीज़न है ताकि उनके बच्चे परेशान ना हो, वो डरे ना, इसलिए मदर ने बहुत ही सॉफ्ट और पोलाइट लैंग्वेज में इस बात को बच्चों को समझा दिया। Did Anna and Max feel the danger? क्या ये सब जानने के बाद एना और मैक्स को डर लगा, वो डर फील किया? तो आंसर है नो। जब वो दोनों स्कूल गए तो वो तो भूल ही गए कि उनकी मदर ने उन्हें क्या समझाया था, वो इस सारी सिचुएशन को भूल गए और स्कूल में जाकर एंजॉय करने लगे, क्योंकि वो छोटे बच्चे थे, वो इस मैटर को समझने लायक उनकी एज ही नहीं थी, तो वो इस मैटर की गंभीरता को नहीं समझ सकते थे। ये जो चैप्टर है ये हिस्ट्री के उस टाइम का है, Hitler के टाइम का ये जो चैप्टर है। यहाँ पर एक ऐसी फैमिली का डिस्क्रिप्शन दिया गया है जो वहाँ से बचकर निकल जाती है, जर्मनी से बचकर निकल जाती है। उनके फादर जो हैं वो राइटर थे और राइटर होने की वजह से उन पर एक्स्ट्रा ख़तरा था, उनकी जान को एक्स्ट्रा ख़तरा था, लेकिन वो वक्त रहते वहाँ से निकल जाते हैं, उनकी और उनकी फैमिली की जान बच जाती है, जिसकी वजह से आज हम उनके चैप्टर को उनके बारे में पढ़ रहे हैं। और उन्होंने बहुत ही बहादुरी से Hitler के बारे में सब कुछ लिखा, Hitler की जो गलत पॉलिसीज़ थी उनको हम सबके सामने वो लेकर आए। Name of the chapter when Hitler pink stole rabbit इसलिए है क्योंकि उनकी बेटी को बहुत सालों तक लगता रहा कि Hitler ने उनका pink rabbit चुरा लिया है। That's why name of the chapter is when Hitler stole pink rabbit. This is the explanation of the chapter. Thank you everyone.